महान चाणक्य द्वारा रचित chanakya niti. यो ध्रुवानि परित्यज्य अध्रुव परिष्युते ध्रुवानि तस्य नश्यन्ति अध्रुव नष्टमेव च। तेरह। भावार्थ, जो व्यक्ति निश्चित को छोड़कर अनिश्चित को पाने के लिए भाग दौड़ करता है अथवा जो वस्तु उसे उपलब्ध हो उसे त्याग कर वह दूसरी दुर्लभ वस्तु को पाने के लिए लालायित रहता है, ऐसे व्यक्ति का अनिश्चित तो नष्ट है ही, निश्चित भी नष्ट हो जाता है अथवा दुर्लभ वस्तु तो उसे प्राप्ति नहीं हो पाती, परंतु जो वस्तु उपलब्ध है, प्राप्त है, वह भी नष्ट हो जाती है। व्याख्या, इस श्लोक में आचार्य चाणक्य ने व्यक्ति की असंतोष वृत्ति का वर्णन किया है। वे कहते हैं कि व्यक्ति को उसी में संतुष्ट रहना चाहिए जो कुछ उसे उपलब्ध है। जो अनुपलब्ध है उसे पाने के चक्कर में उसे अनुपलब्ध की तो प्राप्ति नहीं हो पाती, परंतु जो उपलब्ध है वह भी हाथ से निकल जाता है। दो बिल्लियों व बंदर की कहानी इसका अच्छा उदाहरण है। दो बिल्लियों को कहीं से एक रोटी मिल गई, लेकिन वे बंटवारे के लिए एक बंदर के पास गईं। वह बंदर धीरे धीरे करके उनकी वह रोटी खा गया। इस तरह बिल्लियों को हताश ही लौटना पड़ा। इसलिए व्यक्ति को जो कुछ उपलब्ध है उसी में उसे संतुष्ट रहना चाहिए। कहा भी गया है कि आधी छोड़ पूरी को धावें, आधी रहे न पूरी पावें। वर्येत कुलजा प्राज्ञो विरूपांपि कन्यकाम रूपवती न नीचस्य विवाह सदृशे कुले। चौदह। भावार्थ, बुद्धिमान व्यक्ति को कुलीन कुल में उत्पन्न कन्या से ही विवाह करना चाहिए, भले ही वह रूप रंग में सुंदर न लगे, लेकिन नीच कुल में उत्पन्न रूप लावण्यमय कन्या से भूल कर भी विवाह नहीं करना चाहिए, क्योंकि विवाह समान कुल में करना ही शोभनीय है। व्याख्या, इस श्लोक में चाणक्य ने सौंदर्य को गौण कर गुणों को अपनाने का वैवाहिक परामर्श देते हुए कहा है कि व्यक्ति को नीच कुल में उत्पन्न सौंदर्य की खान कन्या से कभी विवाह नहीं करना चाहिए। इसके विपरीत कुलीन घराने की कन्या यदि सुंदर न भी हो तो उससे अवश्य विवाह कर लेना चाहिए। चाणक्य के अनुसार नीच कुल में उत्पन्न कन्या का स्वभाव, कार्य व्यवहार, आचरण आदि भी नीच ही होने के कारण वह गृहस्थ जीवन को नारकीय बना देगी। इसके विपरीत कुलीन घराने की कन्या से विवाह करने पर वह अपने अच्छे संस्कारों, स्वभाव, आचरण से गृहस्थ जीवन को स्वर्गतुल्य बना देगी। इसलिए नीच कुल की सुंदर कन्या से कुलीन कुल की असुंदर कन्या श्रेष्ठ है। वैसे भी विवाह समान कुल में करना ही उचित है। लेकिन वर्तमान में लोग, विशेषकर युवा वर्ग, ऊंच नीच का विचार न करके सौंदर्य पर मर मिटते हैं। उसी का परिणाम है कि आज गृहस्थ जीवन नरकतुल्य होता जा रहा है। आए दिन घरों में क्लेश का वातावरण बना रहता है। वर्तमान में आचार्य चाणक्य का यह सपरामर्श प्रासंगिक है। नदीना श्रृंगिना शस्त्रपाणिना तथा विश्वासो नैव कर्तव्य स्त्रीषु राजकुलेषु च। पंद्रह।